उत्तर प्रदेश के हमीरपुर जिले में खून से लथपथ एक युवक का शव मिलने से इलाके में सनसनी फैल गई, जिसके बाद धीरे धीरे घटनास्थल पर भारी भीड़ एकत्रित हो गई और स्थानीय लोगों ने घटना की जानकारी पुलिस को दी। जानकारी मिलने पर डॉग स्क्वाड और फोरेंसिक टीम के साथ मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और मामले की जांच में जुट गई है। मामला जरिया थाना क्षेत्र के इटेलिया बाजा गांव का है, जहां पर देर रात से लापता युवक का बाहर के गांव के बाहर खेतों की ओर रास्ते में खून से लथपथ युवक का शव पड़ा हुआ मिला, जहां पर पुलिस ने शव के पास एक अवैध असलाहा व कारतूस बरामद किया है। युवक के सीने में गोली लगी हुई है। पुलिस की माने तो परिजनों का कहना है, मृतक किसी बात को लेकर काफी परेशान था और देर रात से गायब था। परिजनों द्वारा युवक की हत्या को लेकर किसी भी प्रकार की आशंका व्यक्त नहीं की। फिलहाल पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और हत्या या आत्महत्या के कारणों का पता लगाने में जुट गई है।